अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी welcome to my YouTube channel. आज हम आपको बता रहे हैं ये रॉ turmeric के बारे में, इसके बेनिफिट्स बताएंगे। और ये kacchi haldi कहलाती है, बहुत से लोग इसको आंबा हल्दी भी कहते हैं। इसको हम लॉन्ग टाइम कैसे सेव कर सकते हैं, जस्ट बिकॉज ये विंटर्स में आती है और समर्स में ये अवेलेबल नहीं होती है। फिर आपको सूखी हल्दी, ड्राई हल्दी जो होती है वो मिलती है। तो मैं आपको बताती हूँ इसको आप सिक्योर कैसे कर सकते हैं। आप सेव करके इसको अपने फ्रीज़र में रख सकते हैं और अपने खानों में, दूध में, मास्क में, सब में आप यूज़ कर सकते हैं। ये सबसे पहले हमने इसको पील कर लिया। पील करके ये कुछ इस तरीके की होती है, ऑरेंज से कलर की। ये देखें हाथ में स्टेन भी आ गए हैं इसके। इसको पील कर लिया। अब हम इसको ब्लेंडर में डाल के पीस लेंगे, पेस्ट फॉर्म बना लेंगे। थोड़ा सा मैंने जूस अलग करा है पेस्ट में से, दैट्स वाई इसको आप दूध वगैरह में आराम से यूज़ कर सकते हैं और ये आप खानों वगैरह में आराम से यूज़ कर सकते हैं। आप ऐसी कोई सिलिकॉन ट्रे ले लें या आपके पास आइस क्यूब्स की ट्रेज होती हैं वो ले लीजिए, उसमें थोड़ा थोड़ा सा आप डाल के, ये देखें बिल्कुल इतनी क्वांटिटी हमने जस्ट एक क्यूब निकाली और दूध में डाल दी, या इतना निकाला जितना हमने खाने में डालना है। आप अपने हिसाब से इसको डाइसेस में, क्यूब्स में कन्वर्ट कर दें कि इतना हम डाल दें तो इतना फ्रीज़ हो जाए। ठीक है, ये देखें इसको आराम से आप फिल कर लीजिए और इसको आप फ्रीज़र में रख के फ्रीज़ कर लीजिए। ये हार्ड हो जाएगा। आप किसी भी ज़िप लॉक बैग में इसको डाल के आराम से लॉन्ग टाइम के लिए रख सकते हैं, अपने खानों में यूज़ कर सकते हैं, बच्चों को दूध वगैरह देते हैं उसमें आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखें इसको इस तरीके से आप सेव कर सकते हैं और लॉन्ग टाइम आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और ये बिल्कुल प्योर है, बाज़ार में इतनी प्योर चीज़ें मिल रही नहीं होती हैं हमें। ये देखें ये मैं अब ऐसे फ्रीज़र में रख लूँगी और ये फ्रीज़र में फ्रीज़ हो जाएगी। एंड देन आप इसको ज़िप लॉक बैग में डाल दीजिए और आराम से लॉन्ग टाइम आप इसको रख सकते हैं। और बाकी जो लेफ्ट रह गया इसको नेक्स्ट डाल देंगे। Please like share subscribe my channel. अल्लाह हाफिज़।